यूपी में ग्राम विकास अधिकारी परीक्षा रद्द होने पर कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने योगी सरकार पर जमकर निशाना साधा है। प्रियंका ने ट्वीट कर कहा है कि इन भर्तियों के रद्द होने के बाद युवाओं की आँखों में अंधेरा छा गया है। इस दौरान उन्होंने सीएम योगी पर कटाक्ष भी किया। प्रियंका ने कहा कि वीडियो 2018 की परीक्षा देकर युवाओं ने 2021 तक नियुक्ति का इंतजार किया। तारीख पर तारीख आती गई, नियुक्ति ना मिली। हर नई तारीख एक पत्थर की तरह चोट करती। प्रियंका ने आगे कहा, कल भर्ती निरस्त हो गई, इन युवा आँखों में अंधेरा छा गया। सीएम साहब के प्रचार में ही बाहर है, मगर यूपी का युवा नौकरी से बाहर है। गौरतलब है कि बुधवार को Uttar Pradesh subordinate service selection commission यानी कि यूपीएसएससी की ओर से जारी ग्राम विकास अधिकारी, ग्राम पंचायत अधिकारी और समाज कल्याण अधिकारी के पद पर भर्ती परीक्षा 2018 को रद्द कर दिया गया। इसके तहत कुल उन्नीस सौ तिरपन पदों पर भर्तियाँ होनी थी। इन भर्तियों के लिए 30 मई 2018 को नोटिफिकेशन जारी किया गया था। इसको लेकर प्रियंका गांधी वाड्रा ने कटाक्ष किया है। बढ़ते अगली खबर की ओर, यूपी के बिजनौर में एक आपको बता दें कि दिल दहला देने वाला मामला सामने आया है। यहाँ एलएलबी के परीक्षा दे रहे चार दिहाड़ी मजदूर पकड़े गए हैं। उड़न दस्ता की टीम ने मजदूरों को पकड़कर कॉलेज प्रशासन और पुलिस के हवाले कर दिया है। पुलिस ने चारों मजदूरों को गिरफ्तार कर लिया है। ये पूरा मामला थाना सतरेख इलाके के टीआरसी लॉ कॉलेज का है। यहाँ बुधवार को एलएलबी की परीक्षा कराई जा रही थी। परीक्षा देने वाले छात्रों की भीड़ भी थी। पूछताछ में आरोपियों ने अपना गुनाह भी कबूल कर लिया। उन्होंने बताया कि वो किसी दूसरे के स्थान पर परीक्षा देने आए हैं, जिसके बाद उड़नदस्ता दल ने उन्हें पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। भारत में कोरोना वायरस की रफ्तार एक बार फिर बेकाबू हो गई है। बीते 24 घंटे में देश में आपको बता दें कि तिरपन हजार से अधिक कोरोना वायरस के नए केस दर्ज हुए हैं। करीब पांच महीने के बाद भारत में पचास हजार कोरोना केस का आंकड़ा पार हुआ है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में देश में तिरपन हजार चार सौ छिहत्तर नए मामले दर्ज किए गए हैं, जबकि दो सौ इक्यावन लोगों की मौत हुई है। साथ ही छब्बीस हजार चार सौ नब्बे लोग कोरोना वायरस को मात देकर घर लौटे हैं। देश में सबसे अधिक भयावह स्थिति जो है वो महाराष्ट्र से सामने आई है, जहां पर बीते इकतीस हजार से अधिक कोरोना के केस दर्ज किए गए थे। महाराष्ट्र में हर दिन कोरोना वायरस के नए-नए मामले जो बढ़ रहे हैं वो अपने पुराने रिकॉर्ड को ही तोड़ रहे हैं। यही कारण है कि अब राज्य के कई शहरों में संपूर्ण लॉकडाउन लग चुका है। महाराष्ट्र में अब एक्टिव केस की संख्या भी ढाई लाख हो गई है, जो पूरे देश के आंकड़ों के आधे से भी अधिक है।
पश्चिम बंगाल के पाथर प्रतिमा में बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने चुनावी सभा को संबोधित किया। ममता बनर्जी ने कहा कि फिर से सरकार बनने पर सुंदरता को नया जिला बनाया जाएगा। हम बीजेपी की तरह दगा, दंगाबाज पार्टी नहीं है, हम विकास में विश्वास रखते हैं। ममता बनर्जी ने कहा कि अफान के वक्त केंद्र ने कोई मदद नहीं की थी और न ही बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने कोई मदद की। हमने तूफान के वक्त 19 लाख लोगों की जान बचाई। पीएम मोदी ने सिर्फ पैसा देने का वादा किया, लेकिन पैसा मिला नहीं। ममता बनर्जी ने एक बार फिर कहा कि यहाँ पर मंच पर चंडी पाठ किया है और बीजेपी पर जमकर निशाना साधा। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को अब कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी संघ परिवार नहीं कहेंगे। राहुल गांधी ने ट्वीट करके कहा है कि मेरा मानना है कि आरएसएस व संबंधित संगठन को संघ परिवार कहना सही नहीं होगा और महिलाएं होती हैं, बुजुर्ग के सम्मान होता है, करुणा और स्नेह की भावना होती है जो आरएसएस में नहीं है। राहुल गांधी ने कहा कि मेरा मानना है कि आरएसएस व संबंधित संगठन को संघ परिवार कहना सही नहीं है। परिवार में महिलाएं बुजुर्ग होते हैं जिनका बुजुर्गों के लिए सम्मान होता है, करुणा और स्नेह की भावना होती है जो आरएसएस में नहीं है। अब आरएसएस को संघ परिवार नहीं कहूंगा।